हेलो बच्चों, आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं class 10 का यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय। ये एक History का चैप्टर है, यानी सामाजिक विज्ञान का एक चैप्टर है, है ना। इसी का जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकता है सारा को मैंने एक ही वीडियो में कवर किया है, ठीक है। तो आपको ये वीडियो को लास्ट तक देखना है ताकि जितने भी एग्जाम में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा छूटेगा नहीं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, सामाजिक उपबंध नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? ऑप्शन में दिया हुआ है, पहला ऑप्शन है ए में दिया हुआ है रूसो, बी में दिया हुआ है मॉन्टेस्क्यू, सी में दिया हुआ है दिदरो, डी में दिया हुआ है जयालॉक। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा रूसो, यानी ऑप्शन ए, ठीक है। चलिए दूसरा क्वेश्चन, यंग इटली सोसाइटी के संस्थापक किसने की थी? पहला ऑप्शन है केवूर, दूसरा है बिस्मार्क, तीसरा है मेजनी और चौथा है गेरियोबोल्डी, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी आपका मेजनी हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, तीसरा नंबर, जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाता है, यह कथन किसका है? तो ऑप्शन पहला में दिया हुआ है मैत्सिनी, ऑप्शन बी में दिया हुआ है मेटरनिक, ऑप्शन सी में दिया हुआ है बिस्मार्क और ऑप्शन डी में दिया हुआ है रूसो। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी बिस्मार्क, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, यानी चौथा नंबर क्वेश्चन। देखिए चौथा में क्या है, फ्रांस की क्रांति कब हुई? पहला ऑप्शन दिया हुआ है सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी और तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी और ऑप्शन डी में दिया हुआ है सत्रह सौ नवासी ईस्वी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी सत्रह सौ नवासी ईस्वी को, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, यानी पांचवा नंबर क्वेश्चन, नेपोलियन बोनापार्ट कौन था? पहला ऑप्शन दिया हुआ है जर्मनी का सम्राट था, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है फ्रांस का सम्राट, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है रूसों का सम्राट और ऑप्शन डी में दिया हुआ है इंग्लैंड का सम्राट। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी फ्रांस का सम्राट, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन छठा नंबर में है, सत्रह सौ नवासी ईस्वी में कांग्रेस की क्रांति के समय किसका शासन था? पहला ऑप्शन है लुई चौदह, दूसरा ऑप्शन है लुई सोलह, तीसरा ऑप्शन है लुई पंद्रह और डी में दिया हुआ है नेपोलियन। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी लुई सोलो। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन यानी सातवां नंबर क्वेश्चन। सातवां नंबर क्वेश्चन है, फ्रांस की क्रांति का अग्रदूत किसे कहा जाता है? ऑप्शन दिया हुआ है, पहला ऑप्शन है नेपोलियन, दूसरा है रूसो, तीसरा है दिदरो और चौथा है वाल्टेयर। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी रूसो। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, आठवां नंबर क्वेश्चन। आठवां नंबर क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, ज्यूसेपे मेत्सिनी का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन में दिया हुआ है पहला में 1802 ईस्वी, दूसरा दिया हुआ है 1810 ईस्वी, तीसरा दिया है 1812 ईस्वी और चौथा दिया है 1807 ईस्वी में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी 1807 ईस्वी में। ठीक है, चलिए नौवां नंबर क्वेश्चन है, दी इम्पिरिट ऑफ लॉ नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? पहला में दिया हुआ है वाल्टेयर, दूसरा में दिया हुआ है दिदरो और ऑप्शन सी में दिया हुआ है मांटेस्क्यू और ऑप्शन डी में दिया हुआ है रूसो। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी मांटेरेस्को हो जाएगा, है ना। चलिए अगला है दस नंबर है, बिस्मार्क जर्मनी का चांसलर कब बना? ऑप्शन में दिया हुआ है पहला में 1848 ईस्वी में, दूसरा ऑप्शन है 1856 ईस्वी में, तीसरा ऑप्शन है 1860 ईस्वी में और चौथा ऑप्शन है अठारह सौ बासठ ईस्वी में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी अठारह सौ बासठ ईस्वी में। ठीक है, अगला क्वेश्चन ग्यारह नंबर, ऑस्ट्रेलिया के साथ फ्रांसा का युद्ध कब हुआ था? पहला ऑप्शन दिया हुआ है 1860 ईस्वी में, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है अठारह सौ छियासठ ईस्वी में। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी अठारह सौ छियासी ईस्वी में, सॉरी अठारह सौ छियासठ ईस्वी में। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन बारह नंबर क्वेश्चन है, देखिए बारह नंबर क्वेश्चन है, प्रसा का ऑस्ट्रेलिया के साथ किस संधि के द्वारा युद्ध विराम हुआ? पहला ऑप्शन दिया हुआ है वियना की संधि, दूसरा दिया हुआ है वर वर्साई की संधि, तीसरा ऑप्शन दिया हुआ है पेरिस की संधि और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है लंदन की संधि। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी वियना की संधि। चलिए अगला क्वेश्चन तेरह नंबर है, इटली का एकीकरण कब पूरा हुआ? ऑप्शन दिया हुआ है पहला में अठारह सौ इकहत्तर, ऑप्शन बी में है अठारह सौ तिहत्तर, ऑप्शन डी में है अठारह सौ छिहत्तर और ऑप्शन डी में है अठारह सौ नवासी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी अठारह सौ इकहत्तर, यानी इसका जवाब हो जाएगा अठारह सौ इकहत्तर। ठीक है, चौदह नंबर, चौदह नंबर क्वेश्चन क्या है? बैंक ऑफ फ्रांस की स्थापना किसने की थी? तो पहला ऑप्शन दिया हुआ है नेपोलियन बोनापार्ट, दूसरा ऑप्शन है लुई सोलह, तीसरा ऑप्शन है लुई चौदह और डी में दिया हुआ है जॉर्ज थ्री। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी नेपोलियन बोनापार्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या है? पंद्रह नंबर क्वेश्चन बोल रहा है, पंद्रह नंबर बोल रहा है कि गैरीबल्डी कहाँ का निवासी था? पहला ऑप्शन दिया हुआ है वेनेशिया, दूसरा दिया हुआ है सार्डिनिया, तीसरा दिया हुआ है नेपल्स, चौथा दिया हुआ है पराग। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी सार्डिनिया। ठीक है, चलिए सोलह नंबर, सोलह क्वेश्चन, सोलहवां नंबर क्वेश्चन। ठीक है, फ्रांस में नेपोलियन अहिंसा किस वर्ष लागू की गई? पहला ऑप्शन में दिया हुआ है अठारह सौ पंद्रह ईस्वी, दूसरा में दिया हुआ है अठारह सौ चार ईस्वी, तीसरा में दिया हुआ है सत्रह सौ नवासी ईस्वी और चौथा में दिया हुआ है सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी। तो इसका सही हो जाए जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी अठारह सौ चार ईस्वी को। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, मासले किस देश की राष्ट्रभक्ति का गीत है? पहला ऑप्शन है रूस का, दूसरा है फ्रांस का, तीसरा है इटली का, चौथा है जर्मनी का। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी फ्रांस का। ठीक है, चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन, अठारह में देखिए, वह राज्य जहाँ की राजनीतिक सत्ता उसकी संस्कृति सत्ता से मिलकर बनती है उसे कहते हैं। पहला ऑप्शन में दिया हुआ है आपका कल्याणकारी राज्य, दूसरा में दिया हुआ है राष्ट्रीय राज्य, तीसरा में दिया हुआ है गणराज्य, चौथा में दिया, दिया हुआ है राजतंत्र। कि इसका सही जवाब हो जाएगा राष्ट्रीय राज्य, यानी ऑप्शन बी। ठीक है, चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन, उन्नीस नंबर क्वेश्चन बोल रहा है किसी अमूर्त भावना या विचार को किसी मूर्ति, आकृति, व्यक्ति या वस्तु के रूप में दर्शाने को क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन दिया हुआ है कल्पनादर्श, दूसरा दिया है संगठन, तीसरा दिया हुआ है रूपक और चौथा ऑप्शन दिया हुआ है निर्माण। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी यानी रूपक, यानी रूपक हो जाएगा। चलिए बीसवां क्वेश्चन, टूटी हुई बेड़िया, मसाल, तलवार, उगता हुआ सूर्य आदि प्रतीक का प्रतीक क्या कहलाते हैं? पहला में दिया हुआ है रूपक, दूसरा में क्रांति, तीसरा में बदलाव और ऑप्शन डी में दिया हुआ है यूटोपिया। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए यानी रूपक, यानी हो जाएगा इसका रूपक। चलिए अगला क्वेश्चन, इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, कैरोल कुरपिस्की कौन था? पहला ऑप्शन दिया हुआ है इटली का राष्ट्रवाद, दूसरा हुआ है दिया हुआ है फ्रांसीसी राष्ट्रवादी, तीसरा दिया हुआ है रूसी राष्ट्रवादी, चौथा दिया हुआ है पोलिश राष्ट्रवादी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी यानी सॉरी इसका जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी यानी पोलिश राष्ट्रवादी। ठीक है, इसका जवाब हो जाएगा पोलिश राष्ट्रवादी। चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन, आंखों का यानी आंखों पर पट्टी बांधी हुई और तराजू लिए हुए महिला किस बात का प्रतीक है? पहला ऑप्शन दिया हुआ है न्याय, दूसरा दिया है स्वतंत्रता, तीसरा दिया हुआ है शांति और चौथा दिया हुआ है समानता। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए यानी न्याय। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन तेईस नंबर, बुर्बो राजवंश का शासन किस देश में था? पहला दिया हुआ है रूस में, दूसरा है इंग्लैंड में, तीसरा है फ्रांस में और चौथा है अमेरिका में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन, मतलब इसका सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा यानी फ्रांस में। ठीक है, चलिए चौबीस नंबर क्वेश्चन, किस संधि के द्वारा यूनान को एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में मान्यता मिली है? पहला ऑप्शन दिया हुआ है कुस्तुनतुनिया की, दूसरा दिया है वर्साय की, तीसरा दिया है एक्ट ऑफ यूनियन का और चौथा दिया है इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कुस्तुनिया की हो जाएगा इसका पहला ऑप्शन। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन पच्चीस नंबर क्वेश्चन, पच्चीस नंबर क्वेश्चन है फ्रेडरिक सेरियू कौन था? पहला में दिया हुआ है फ्रांस का तानाशाह, दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है फ्रांसीसी कवि, तीसरा दिया हुआ है क्रांतिकारी और चौथा दिया हुआ है फ्रांसीसी चित्रकार। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी यानी फ्रांसीसी चित्रकार था। ठीक है, यानी इसका जाएगा फ्रांसीसी चित्रकार। चलिए छब्बीस नंबर क्वेश्चन, किसी राष्ट्रवाद की समूह तो सामूहिक पहचान को क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन है रूपक, दूसरा है राष्ट्रवाद, तीसरा है रूढ़िवाद, चौथा है कल्पनादर्श। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी राष्ट्रवाद। ठीक है, छब्बीस का ऑप्शन बी हो जाएगा राष्ट्रवाद। चलिए सत्ताईस का, मारियन किस देश के राष्ट्रवाद की प्रतीक है? पहला है इटली, दूसरा है रीस रूस है और सी नंबर दिया है जर्मनी, और डी नंबर दिया हुआ है फ्रांस। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी यानी फ्रांस। चलिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, वियना की संधि कब हुई? पहला दिया हुआ है अठारह सौ अड़तालीस, दूसरा दिया हुआ है अठारह सौ पंद्रह, तीसरा दिया हुआ है अठारह सौ चार, चौथा दिया हुआ है सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी अठारह सौ पंद्रह ईस्वी में। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन उनतीस नंबर क्वेश्चन है, वियना सम्मेलन का आयोजन किस वर्ष हुआ था? पहला ऑप्शन दिया हुआ है अठारह सौ पंद्रह, दूसरा अठारह सौ तीस, तीसरा अठारह सौ चार और चौथा है अठारह सौ पाँच ईस्वी में। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी पंद्रह सौ सॉरी अठारह सौ पंद्रह ईस्वी में हुआ था। ठीक है, ऑप्शन ए इसका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है तीस नंबर क्वेश्चन आप देख रहे हैं। तीस नंबर क्वेश्चन है, काउट काबूर, काउट काबूर को विक्टर इमैनुएल ने किस पद पर नियुक्ति किया? पहला दिया है फ्रांस में राजदूत, दूसरा दिया है प्रधानमंत्री, तीसरा दिया हुआ है सेनापति और चौथा में दिया हुआ है गृह मंत्री। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी प्रधानमंत्री। ठीक है, चलिए इकतीस नंबर क्वेश्चन, जर्मन राष्ट्र के लिए निम्नलिखित में से कौन महिला रूपक बनी? पहला ऑप्शन दिया हुआ है मारियन, दूसरा दिया हुआ है जर्मेनियम, तीसरा दिया हुआ है ब्रिटेनियम, चौथा दिया हुआ है मेजनी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी जर्मेनिया। ठीक है, जर्मेनिया हो जाएगा। चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे एकीकृत इटली का प्रथम शासक घोषित किया गया है? पहला दिया हुआ है किंग जॉर्ज टू, दूसरा दिया है कैसर विलियम फोर, तीसरा दिया हुआ है निकोलस टू और डी में दिया हुआ है विक्टर इमेलियन टू। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कैसर विलियम फोर। ठीक है, चलिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन अब आते हैं। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, जर्मनी को एकजुट करने के करने में किसने अहम भूमिका निभाई? पहला दिया हुआ है फ्रेडरिक विल्हेम फोर ने, दूसरा दिया है ऑटो वान बिस्मार्क ने, तीसरा दिया है मेटरनिख ने, चौथा दिया है कैंसर विलियन ने। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी ऑटो वान बिस्मार्क ने। ठीक है, चलिए चौंतीस क्वेश्चन, निम्नलिखित में किस देश को सभ्यता का पालन के रूप में जाना जाता है? पहला है इटली, दूसरा है इंग्लैंड, तीसरा है फ्रांस और चौथा है यूनानियन। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी यूनानियन। ठीक है, चलिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, इटली के एकीकरण आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? पहला दिया हुआ है, पहला ऑप्शन में कैमिलो दे काबूर, दूसरा दिया हुआ है जेउसेपे मेत्सिनी, तीसरा दिया हुआ है विक्टर इमेनुएल टू और चौथा दिया हुआ है मेटरनिख। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option A, Camillo de Cavour, ठीक है, ऑप्शन ए। चलिए छत्तीस का है, कब यूनान को एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में मान्यता मिली? पहला दिया हुआ है अठारह सौ छत्तीस, दूसरा दिया हुआ है अठारह सौ बयालीस, तीसरा दिया हुआ है अठारह सौ तीस, चौथा दिया हुआ है अठारह सौ बत्तीस। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी यानी अठारह सौ बत्तीस ईस्वी में, ठीक है। चलिए सैंतीस क्वेश्चन, जर्मनी के एकीकरण में प्रमुख भूमिका निभाने वाले बिस्मार्क कहाँ के थे? तो कहाँ के चांसलर थे वे? तो पहला ऑप्शन में दिया हुआ है प्रसा, दूसरा दिया हुआ है म्यूनिख, तीसरा दिया हुआ है ऑस्ट्रेलिया, चौथा दिया हुआ है बर्लिन। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए यानी परसा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, फ्रेडरिक सेरियू का विषय क्या था? पहला ऑप्शन दिया हुआ है लोकतंत्र, दूसरा में दिया हुआ है समाजवाद, तीसरा में दिया हुआ है पूंजीवाद और चौथा में दिया हुआ है इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए यानी लोकतंत्र, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन थर्टी नाइन नंबर है, अठारह सौ इकहत्तर के बाद यूरोप में राष्ट्रवादी तनाव का एक गंभीर स्रोत था, वो क्या था? पहला ऑप्शन दिया हुआ है जर्मनी क्षेत्र, दूसरा दिया है एशियाई क्षेत्र, चौथा मतलब तीसरा में दिया हुआ है बाल्कन क्षेत्र और चौथा में दिया हुआ है ऑस्ट्रेलिया। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी यानी बाल्कन क्षेत्र, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही बच्चों, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था इस चैप्टर से सारा को मैंने करा दिया। अगर वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा होगा तो वीडियो को लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन की घंटा को दबा दें ताकि जब जब हम वीडियो अपलोड करेंगे आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। वंदे मातरम, जय हिंद।